यूपी के आउध्या में लोगों को हैरत में डालने वाला मामला सामने आया है यहां अचानक आबाज के साथ जमीन से आग के गोले निकलने लगे इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वहीं पुलिस का कहना है कि मामले की जाच कर जल्द ही इसका खुलासा किया जाएगा सनातन धर्म कुमानने बालों के लिए आस्ता भक्ती और विश्वास की राम नंगरी अयुद्या से हर कोई परचित है यहां बन रहे भगवान राम के भब मंदिर की चर्चा सिर्फ भारत में ही नहीं बलकि पूरे विश्व में हो रही है भगवान राम की नगरी सिर्फ भक्ती ही नहीं बलकि कई बड़े रहसों को अपने आप में समेटे हुए है इसी बीच यहां अचानक आबाज के साथ जमीन से आग के गोले निकलने लगे ये पूरा मामला अयोध्या के पूरा बजार इस्थित बच्चू लाल इंटर कॉलेज के मैदान का है जमा जम हो रही बारिस के दौरान शाम को अचानक जमीन से आख के गोले निकलने लगे इसके अलाबा लोगों को तरह तरह की आवाजें भी सुनाई पड़ रही हैं बिध्याले परिसर में अचानक आख के गोले निकलता देख लोग बहुत चक्के रहे गए आसपास के ग्रामीलों को जैसे ही इसकी सूचना मिली बेभी इस अदभूर नजारे को देखने के लिए एकत्रित होने लगे किसी ने इसे दैविय चमतकार बताया तो कोई बड़ी अनहोनी की घटना करार देता दिखाई दिया यहां अशर जनक बात यह है कि तेज बारिस और जलभराओ के बीच कैसे आग जल सकती है इसका वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हुआ तो पुलिस और प्रसासन में भी हल चल मच गई सूचना पाकर मौके पर पूरा बजार चोकी पिरभारी अजीत तिवारी पहुँचे उन्होंने जाच परताल शुरू की चोकी पिरभारी ने बताया कि अभी इस मामले में कुछ भी कहना जल्दवाजी होगा पहले पूरे मामले की जाच करेंगे अगर इसमें पता नहीं चल पाया तो प्रत्वी विज्ञान विभाग को इसकी सूचना दी जाएगी वहीं दूसरी और विध्याले में मौझूद हनुवान मंदिर के पुजारी बबू पांडे ने बताया कि इस तरह की घटना हमारे सामने नहीं हुई है ये वीडियो किसने बनाया और कब बारल किया हमें इसकी भी जानकारी नहीं है विध्याले के प्रधाना चार देवेंदर सिंग ने बताया कि हम लोग विध्याले बंद कर घर चले गए थे इसकी जाच की जा रही है कि घटना कैसे हुई उन्होंने बताया कि ये बच्चों की शरारत भी हो सकती है इसकी जाच करने के बाद ही सही पता चल पाएगा खाबरों का सिसला जारी रहेगा देखते रहिए जन प्रवाद नमस्कार